हेलो दोस्तों, आज मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही टेस्टी बनने वाला रेसिपी है ये। चलिए बनानी शुरू करते हैं। मैंने ये दो अंडे बॉयल लिया है, इसको हमें इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से एक करके रेडी कर दिया है। मैंने यहाँ पर हरी मिर्च लिया है तीन चार पीस और छोटी सी प्याज भी लिया है चॉप करके। मैंने ये प्याज का पत्ता लिया है, आप चाहे तो यहाँ पर धनिया पत्ता भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने हाफ टी स्पून गरम मसाला और थोड़ी सी आमचूर पाउडर, काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हमें यहाँ पर ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं करनी है, थोड़ी सी हल्का फुल्का सा नाश्ता बना रही हूँ मैं ये। इवनिंग स्नैक्स के टाइम में बहुत ही अच्छे लगेंगे खाने के लिए। मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है एक चम्मच और हाफ टी स्पून। अभी ये दोनों को अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए थोड़ी सी ड्राई है, हमें इस तरह से पहले मिक्स कर देनी है, सारे मसाला नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी हम यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी पानी ऐड करके इसका डो बना देंगे अच्छे से। मिक्स हो गई है। अभी हल्के से पानी डालेंगे, ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेंगे पानी के। इस तरह से अभी इसको अच्छे से डो बना के तैयार कर देंगे। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बनने वाला रेसिपी है, आपको ये बहुत ही अच्छे लगेंगे खाने के लिए। जो भी नॉन वेज खाते हैं वो इस तरह से बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी ये डो बना के मैं यहाँ पर तैयार कर दूँगी इस तरह से अच्छे से। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ी सी टाइट डो बनानी है हमें यहाँ पर। ये देखिए रेडी हो गई है। अभी हम यहाँ पर एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और इसमें थोड़ी सी पानी ऐड करके इसका घोल बना देंगे। स्मूथ घोल बनानी है, गुठली नहीं होनी चाहिए। अच्छी सी इस तरह से फिट के ये देखिए हमारी घोल भी रेडी होकर तैयार हो गई है। चलिए अभी हम इसको अच्छे से गोल शेप में लेके आएंगे। इसको गोल शेप में थोड़ी सी टाइट करके हाथ में पकड़ने होंगे, थोड़ी सी दबा दबा के टाइट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। और एक पीस दिखा रही हूँ मैं आपको। इस तरह से टाइट करके हमें गोल शेप में लेके बनानी है। सब बना के तैयार कर दिया है मैंने। ये देखिए एक एक पीस हमें इस तरह से डिप करेंगे यहाँ पर। और मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम्स लिया है। ब्रेड क्रम्स में हमें इसको अच्छे से कोटिंग कर देंगे इस तरह से। बहुत ही क्रंची बन के तैयार होंगे, अंदर में सॉफ्ट होंगे, बाहर में इतनी क्रंची बनेंगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आने वाला रेसिपी है। छोटी मोटी पार्टी हो घर पे तो इस तरह से स्नैक्स बना भी सकते हैं आप। ये आपको 15-16 आवर्स तक भी क्रंची बन के तैयार रहते हैं, बाहर कोई सॉफ्टनेस नहीं आएंगे, बना के रख सकते हैं। इस तरह से अच्छे से डिप कर देंगे। ये देखिए और अभी मैं यहाँ पर गैस पे गरम करने के लिए ऑयल रख दिया है। गरम हो चुकी है तो मैं यहाँ पर एक एक पीस इस तरह से डाल दूँगी यहाँ पर। गैस फ्लेम को हमें मीडियम फ्लेम रखनी है, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे, नहीं तो ये ब्रेड क्रम्स लगाई हुई है, जल्दी जल जाएँगे, अंदर अच्छे से पकेंगे नहीं। इस तरह से सबको डाल दिया मैंने यहाँ पर। अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे, बस पाँच मिनट लगेंगे। उलट पुलट करके हमें थोड़े से ब्राउन्स बनानी है यहाँ पर। ये देखिए कितने अच्छे कलर आ गई है, इतनी क्रंची हो गई है। अभी ये बना के रेडी हो गई है, ज़्यादा टाइम नहीं लगी मुझे, पाँच मिनट से भी कम लगी हुई है। ये बहुत झटपट बनने वाला रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर बना के खाएगा। आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट भी कर दीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे नई नई वीडियो लेके मैं आती रहूँगी। और ये देखिए टमाटो केचप के साथ में सर्व कर सकते हैं। इसी तरह से मैं नई नई वीडियो लेके आती रहूँगी। आपका प्यार, आपका सपोर्ट हमेशा बनाए रखेगा। तब तक के लिए बाय बाय।